श्री शिवाय नमस्तुभ्यम सभी लोगों को आज की विडियो में आपका स्वागत है आज की इस विडियो में हम आपको पशुपती वरत विधी बताएंगे तो चलिए आज की विडियो शुरू करते हैं पशुपती वरत विधी पहला आप पशुपती का जिस सोमवार से करना प्रारंभ कर रहे हैं उस सोमवार को स्नान करके स्वच्छ वस्त्र धारण कर पांच सोमवार व्रत करने का संकल्प लें दूसरा फिर आप अपने आसपास के शिवालय, मंदिर जाएं तीसरा अपनी पूजा की थाली में धूप, दीप, चंदन, लाल, चंदन, विल्वपत्र, पुष्प, फल, जल ले जाएं और शिव भगवान का अभिशेक करें चौथा इस थाली को घर आकर ऐसे ही रख दें पांचवाँ जब आप साएं के समय प्रदोश काल में स्वच्छ होकर मंदिर जाएं तो इसी थाली में मीठा प्रसाद एवम, च्छाह दिये, दीपक, घृत के लेके जाएं चटवाँ मीठे भोग प्रसाद को बराबर तीन भाग में बांट लें दो भाग भगवान शिव को समर्पित करें, बचा हुआ एक भाग अपनी थाली में रख लें इसी प्रकार आप जो च्छ दिये लाएं हैं, उनमें से पांच दिये भगवान शिव के सम्मुख प्रज्वलित करें आठवा, बिना जला बचा हुआ दिया अपनी थाली में रख कर घर वापस ले आएं, इसे घर में प्रवेश होने से पहले अपने घर के मुख्यद्वार के दाहिने कोर चोखट पर रख कर जला दे गर में प्रवेश करने के बाद एक भाग-भोग प्रसाद को आप ग्रहन करें, इस प्रसाद को किसी और व्यक्ति को न दे इस व्रत में आप प्रसाद के साथ भोजन भी ग्रहन कर सकते हैं, हो सके तो मीठा भोजन ही करें